हेलो एवरीवन, आदाब, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Academy पर, जहां पर हम आप सभी तक भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी से आए हुए प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर से रिलेटेड जो भी रिक्रूटमेंट निकल कर आता है उसका इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक समय-समय पर पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं परमानेंट सीट्स पर आए हुए एक नोटिफिकेशन के ऊपर, जिसमें इन्होंने असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर से रिलेटेड सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगे, मांगा हुआ है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एप्लीकेशन फ़ीस, लास्ट डेट, साथ ही साथ जो क्वालिफिकेशन मांगे जा रहे हैं। यहाँ आप देख सकते हैं ये जो पोस्ट मांगा गया है वो Uttar Pradesh state institute of forensic science जो कि लखनऊ में इस्टेब्लिश्ड है, और इसका जो नोटिफिकेशन है ये पहले ही रिलीज़ कर दिया गया था, जिसका लास्ट डेट भी यहाँ आ चुका था। आप देख सकते हैं कि 12 अप्रैल को इसका एप्लीकेशन ऑनलाइन होना स्टार्ट हो गया था। लास्ट डेट इसमें दिया गया था 15 मई 2024 का, और इसका जो हार्ड कॉपी रिसीविंग का डेट है वो 22 मई 2024 का डेट यहाँ पर दिया गया था। हालांकि 15 मई लास्ट डेट था तो फॉर्म क्लोज हो गया था, लेकिन अभी यूनिवर्सिटी ने फिर से रीओपन कर दिया है इसकी साइट, और यहाँ पर आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ये दूसरा नोटिफिकेशन है जिसमें इन्होंने 15 मई 2024 को एक नोटिफिकेशन के माध्यम से सूचना जारी किया हुआ है, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं last date for applying online against advertisement. यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट का जो नंबर है teaching and non teaching position के लिए एक्सटेंडेड 31 मई 2024 तक। तो अब आप इस फॉर्म को 31 मई 2024 तक फिलअप कर सकते हैं, और साथ ही साथ जो आप लोगों की रिसीविंग जो हार्ड कॉपी है उसे डाउनलोड करने का टाइमिंग यहाँ पर 7 जून 2024 का डेट दिया गया है। तो काफ़ी लंबे टाइम के लिए यहाँ पर आपका जो डेट है वो बढ़ा दिया गया है। तो जो लोग फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाए थे वो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं Uttar Pradesh state institute of science forensic science Lucknow के इस पोस्ट पर। यहाँ पर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ था प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर के पोस्ट पर, जिसके ऊपर हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से डिपार्टमेंट से यहाँ रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। यहाँ आप देख सकते हैं अगर आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं या फिर आप लोगों ने अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किया हुआ था तो यहाँ टीचिंग पोजीशन पर भी पोस्ट मांगे गए हैं और नॉन टीचिंग पोजीशन पर भी मांगे गए हैं। टीचिंग पोजीशन में यहाँ प्रोफेसर के लिए पोस्ट निकल कर आया हुआ था, जिसमें स्कूल ऑफ फॉरेंसिक साइंस से पोस्ट मांगे गए थे, टोटल एक सीट था। स्कूल ऑफ लीगल स्टडीज़ से एक पोस्ट है और स्कूल ऑफ science and technology से भी यहाँ पर एक एक पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। वहीं एसोसिएट प्रोफेसर के लिए भी यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगा गया है। स्कूल ऑफ फॉरेंसिक साइंस से दो पोस्ट है, स्कूल ऑफ लीगल स्टडीज़ से दो पोस्ट है और school of science and technology से दो दो पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी यहाँ पर पोस्ट मांगा गया है, जिसमें स्कूल ऑफ फॉरेंसिक साइंस के लिए चार सीटें हैं, स्कूल ऑफ लीगल स्टडीज़ के लिए पाँच सीटें हैं और school of science and technology के लिए यहाँ पर तकरीबन पाँच सीटें हैं। कुल यहाँ पर टोटल सीट है तेईस टीचिंग पोजीशन पर और नॉन टीचिंग पोजीशन के लिए यहाँ पर असिस्टेंट रजिस्ट्रार का पोस्ट है, साइंटिफिक ऑफिसर का पोस्ट है और और असिस्टेंट लाइब्रेरियन का पोस्ट है। तो अगर आप असिस्टेंट रजिस्ट्रार के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो चार सीटें यहाँ पर रखी गई हैं, साइंटिफिक ऑफिसर के लिए पाँच सीटें हैं और असिस्टेंट लाइब्रेरियन के लिए एक पोस्ट है। टोटल दस सीटें यहाँ पर नॉन टीचिंग पोजीशन के लिए भी दिए गए हैं। क्वालिफिकेशन जो होता है वो हर एक यूनिवर्सिटी का सेम ही होता है। असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ जो क्वालिफिकेशन है आपका रिलेटेड सब्जेक्ट में 55 परसेंट मार्क्स के साथ आपको पास आउट होना ज़रूरी है। साथ ही साथ गुड एकेडमिक रिकॉर्ड आपके पास हो तो आप एलिजिबल हैं। यहाँ एज लिमिट 21 साल से 40 साल तक का दिया गया है। कुछ एज रिलैक्सेशन भी आप मिल जाएगा अगर आप स्पेशल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। और अगर हम सैलरी की बात करें तो यहाँ पर टेन पे स्केल का सैलरी आप लोगों को प्रोवाइड कराए जाएंगे। छप्पन हज़ार एक सौ रुपये से एंट्री सैलरी यहाँ स्टार्ट कर दी जाएगी। वहीं एसोसिएट प्रोफेसर के लिए सेम क्वालिफिकेशन के साथ साथ यहाँ पर तकरीबन आठ साल का टीचिंग या फिर रिसर्च एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। सैलरी यहाँ पर थर्टीन पे लेवल का रखा गया है, एक लाख इकतीस हज़ार चार सौ से आपकी एंट्री सैलरी स्टार्ट हो जाएगी। वहीं प्रोफेसर के लिए जो क्वालिफिकेशन है उसमें मास्टर डिग्री साठ परसेंट का मांगा गया है और साथ ही साथ रिलेटेड क्वालिफिकेशन, जो क्वालिफिकेशन एसोसिएट प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए रखे गए हैं वही क्वालिफिकेशन यहाँ पर भी रखा गया है। लेकिन यहाँ दस साल का आपके पास टीचिंग या फिर रिसर्च का एक्सपीरियंस हो, साथ ही साथ जो सैलरी है वो एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ रुपये की यहाँ आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। साइंटिफिक ऑफिसर के लिए, असिस्टेंट रजिस्ट्रार के लिए सेम सैलरी रखी गई है, सत्तावन हज़ार सौ रुपये से यहाँ पर भी आपकी एंट्री सैलरी हो प्रोवाइड कराई जाएगी और क्वालिफिकेशन वही यहाँ पर भी मांगा गया है जो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए मांगा जाता है। तो गाइज़ अगर आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तकरीबन पच्चीस सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ मांगे गए हैं जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए। वहीं S C S T P W D के जो कैंडिडेट हैं या जो वुमेन कैटेगरी से हैं उनको यहाँ पर दो हज़ार रुपये एप्लीकेशन फ़ीस पे करना होगा। तो अगर आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसका डेट जो है बढ़ा दिया गया है, अब आप 31 मई तक इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज़ इस वीडियो में इतना ही। इस तरीके के और भी इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों तक समय समय पर पहुंचाने का प्रयास करते रहेंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.